Hello friends, welcome to my channel. I hope you are doing well. आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही खस्ता, क्रिस्पी और यम्मी आटे के biscuit लेकर के आई हूँ। ये biscuit बच्चे हो या बड़े, सभी के लिए बहुत ही हेल्दी हैं, क्योंकि ये आटे से बने हैं। इनकी सेल्फ लाइफ भी चार से पाँच महीने तक है। अगर आप चाहें तो इनको ज़्यादा भी रख सकते हैं, बस आप इनको एयर टाइट डब्बे में ही रखें। ये biscuit बहुत ही डिलीशियस हैं। चलिए इनकी रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। तो आटे के biscuit बनाने के लिए हमें एक मेजरिंग कप की ज़रूरत होगी। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप कोई भी कटोरी ले सकते हैं, उसी से माप करके सारी चीज़ें डाल देंगे। तो एक कप मैंने चीनी ली है, उसमें आधा कप पानी डालेंगे और इनको बस सिर्फ हमें मिक्स करना है। चीनी को घोलना बिल्कुल भी नहीं है, चीनी और पानी को मिक्स करना है, बस चीनी पानी में डूब जाए। इस रेसिपी में चीनी हमें ऐसे ही डालनी है बिना। अब एक दूसरी बोल में दो कप आटा लेंगे, जिससे हम लोग रोटी बनाते हैं ना, बस वही आटा हमें लेना है। और इसमें बारीक वाली आधा कप सूजी डालेंगे। सूजी अगर आपके पास बारीक वाली नहीं है तो मिक्सर में इसको थोड़ा सा ग्राइंड कर लें, इसके बाद डालें। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम, ताकि सूजी और आटा अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें आधी चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और एक चम्मच सौंफ डालेंगे। सौंफ हमने छोटी वाली ली है, जिसको हम लोग ऐसे भी खाते हैं। और इलायची को मैंने तुरंत फ्रेशली को उसको कूट करके डाला है, क्योंकि फ्रेश अगर डालेंगे तो इसकी बहुत अच्छी खुशबू आती है। पाँच चम्मच घी ऐड कर रही हूँ। इन सभी चीज़ों को क्रम्बल करते हुए अच्छे से मिक्स करना है, ताकि घी इसमें एक एक कण में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। देखिए, इस तरीके से एक पेड़ा सा बनने लग जाए तब समझ लीजिए कि मोयन बिल्कुल सही से लग गया है। अब इस चीनी और पानी को, क्योंकि चीनी नीचे बैठ जाती है, चीनी और पानी को मिक्स करते जाएँगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएँगे। एकदम से पूरा मत डालिएगा, क्योंकि जो हम ये डो तैयार करेंगे ना, उसको हमें आटे की तरह नहीं गूंदना है, सिर्फ इसको हमें मिक्स करना है, सारी चीज़ों को मिलाना है और फिर आटे को जोड़ना है। इस तरीके से देखिए, बहुत ही टाइट डो लगता है ये। इसको आटे की तरह हमें नहीं गूंदना है बिल्कुल भी, ऐसे मिक्स करते जाएँगे और चीनी इसमें डालते जाएँगे। इस तरीके से मिक्स करते जाएँगे और डालते जाएँगे। सारी बिल्कुल परफेक्ट है एकदम से क्वांटिटी, इसमें कोई भी चीज़ कम ज़्यादा नहीं होगी। सभी की चीज़ों को मैंने मिक्स कर दिया है और देखिए आटा हमारा तैयार हो गया है। बस हमें इसी तरीके का आटा चाहिए। अब इसको दो हिस्से में डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि हम दो तरीके के biscuit बनाएँगे। तो एक पेड़े से हम दूसरे तरीके के बनाएँगे, दूसरे पेड़े से हम अलग तरीके से बनाएँगे। अब पेड़े को हमें बस इस तरीके से फैलाना है हाथों से, इसकी कोर फट जाएगी तो उसको साथ ही साथ जोड़ते भी जाना है और बेलन की मदद से अब इसको बेलना स्टार्ट कर देंगे।
इसको बेलते जाएँगे। अगर इसकी कोर फट रही है तो उसको जोड़ते भी जाएँगे साथ ही साथ और बेलते जाएँगे। इसकी कोर फट भी जाएगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमें तो इसकी कटिंग करनी है। इस तरीके से सारा बेल लेंगे। देखिए इतनी थिकनेस होनी चाहिए इसकी। अब किसी ढक्कन की मदद से या फिर अगर आपके पास कुकी कटर है तो उससे यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास नहीं है तो मैं ढक्कन से इसको काट रही हूँ। कटर से एकदम फिनिशिंग आती है, ढक्कन से थोड़ा सा रह जाता है, रफ इसकी किनारे जो है थोड़े से रफ हो जाते हैं। इस तरीके से हम इनको सभी को काट लेंगे। इससे एक ही शेप आएगी इनकी सबकी। इस तरीके से दबाते जाएँगे और काटते जाएँगे। इस तरीके से जितने भी बिस्किट बन जाएं एक बार में उतने हम काट लेंगे। फिर बाद में जो आटा बचेगा उससे फिर से हम बेल करके फिर से उसकी कटिंग कर लेंगे। चलिए अब हम इसके निकाल लेते हैं जो हमने काटे हैं। देखिए थोड़े से एजेस रफ हैं, लेकिन कोई बात नहीं, उनको आप दबा दीजिएगा। अगर आपके पास कुकी कटर है तो बहुत अच्छी बात है। इसको इस तरीके से हम निकाल लेंगे। देखिए इस तरीके से आप चाहें तो उंगली से इसको दबा दीजिए या फिर इनको इसी चकले पर ही हम रोल रोल घुमा करके भी कर के दिखा सकते हैं। देखिए इस तरीके से रोल रोल घुमा देंगे और इनकी एजेस को हम स्मूथ कर देंगे, जो कि रफ एजेस हैं इनकी। चलिए अब दूसरे प्रकार के काटना देखते हैं हम लोग। इनके लिए हमें एक रोल सा बना लेना है सिलेंड्रिकल, और इसके बाद इनके आधा आधा इंच के हम पीसेस काट लेंगे। इस तरीके से देखिए आधा आधा इंच के पीसेस हम काट लेंगे इनके। ये देखिए इस तरीके से सारे इस तरीके से काट करके हम रख लेंगे। ये तरीका बहुत ही आसान होता है और बनते भी वैसे ही हैं। आप चाहें तो वैसे भी बना सकते हैं या फिर चाहें तो काट करके भी बना सकते हैं। ये भी बहुत अच्छे लगते हैं, दोनों ही बहुत क्रिस्पी बनते हैं। इस तरीके से इनको काटते जाएंगे। अब चकला पूरा भर गया है, अब इसको हम प्लेट्स में निकाले ले रहे हैं। इसके बाद फिर से इनकी कटिंग करेंगे। अब इनको फिर से काट लेते हैं। इस तरीके से इनको काटते जाएंगे। तेल को मैंने गरम करने रख दिया है। जब इनकी कटिंग हो जाएगी तब हम इनको फ्राई कर लेंगे।
ये देखिए, सारे कट गए हमारे। अब हम इनको फ्राई कर लेंगे। तेल हमारा लगभग गर्म हो चुका है, जिस जैसे हमें फ्राई करना है। तेल को ज़्यादा हमें तेज़ गर्म नहीं करना है, बिल्कुल इसको हल्का ही गर्म करना है। देखिए कितने पतले पतले से बबल आ रहे हैं इसमें, बिल्कुल धीरे धीरे। इसका मतलब तेल बहुत कम गर्म है और इसको लो में मैंने कर रखा है। जब हम बिस्किट डालेंगे तब थोड़ी देर के लिए इसको मीडियम फ्लेम पे कर देंगे ताकि बिस्किट आपस में जुड़े ना। और जैसे ही हम बिस्किट डाल लेंगे वैसे ही इनको लो फ्लेम पे कर देंगे। बिस्किट सिकने में टाइम लगता है, कम से कम चार से पाँच मिनट लगेंगे इनको। अलटते पलटते हुए सेकना पड़ेगा हमें। ये देखिए, अब इनको थोड़ा सा बीच में हिला भी दें ताकि ये आपस में जुड़े ना। बाकी इनको हमें ज़्यादा अभी नहीं कुछ करना है, नहीं तो ये शेप इनकी ख़राब हो जाएगी। आराम से इनको लो फ्लेम पर पकने दीजिए। एक दो बार बीच में हिलाते रहिए ताकि आपस में चिपके नहीं ये। इस तरीके से जब हल्के से आपको दिखने लग जाए कि इसके एजेस में दिखना लग जाएगा कि नीचे कैसा कलर आना स्टार्ट हो गया है, तब इनको हम पलट देंगे। चलिए अब इनको उलट पलट देते हैं थोड़ी देर के बाद। देखिए कलर इनका आना स्टार्ट हो गया। अब इनको पलटना मैंने स्टार्ट कर दिया है। इनको दो से तीन बार उलटना पलटना पड़ेगा, तब ये बराबर से सिकेंगे। और लो फ्लेम में सेक रहे हैं इसलिए अंदर तक बहुत अच्छे सिकते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया। इनको फिर से एक बार पलट दें ताकि अच्छा सा सुनहरा कलर इस साइड भी हो जाए। इनको दो से तीन बार कम से कम अलट पलट के सेकिएगा, जिससे कि अंदर तक बहुत अच्छे से सिक जाएं, कच्चे ना रहें बिल्कुल भी, क्योंकि इनकी थिकनेस काफ़ी है। अगर आप तेज़ आंच में सेकेंगे इनको तो ये सिकेंगे नहीं, बाहर से तो दिख जाएंगे आपको कि पक गए हैं, लेकिन अंदर ये कच्चे रह जाएंगे। तो इनको लो फ्लेम पर ही पकाएं। पकाने में टाइम लगता है थोड़ा सा, इनको लो फ्लेम पे ही इनको फ्राई करना। चलिए अब दूसरे वाले भी हम फ्राई कर लेते हैं।
इनको भी एक एक करके सारे तेल में हम डाल देंगे। पहले वाले फ्राई करके निकालते हुए मैंने इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि वीडियो फिर ज़्यादा लंबा हो जाता। अब मैं इनको निकालूंगी तब आप देख लीजिएगा। कलर तो आपने देख ही लिया था, बस वही था लास्ट। अब इनको पलट देते हैं। इनमें भी सुनहरा कलर एक तरफ आना स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही इनको उलटते पलटते इनको भी हम फ्राई कर लेंगे। बनाने में टाइम नहीं लगता, बस फ्राई करने में थोड़ा सा टाइम लगता है।
ये देखिए, इनके कोरे फट रही हैं, इससे हमें ये पता चल रहा है कि कितने अंदर से हमारे ये सॉफ्ट हैं। क्रैक्स पड़ने का यही रीज़न है कि ये बिल्कुल सॉफ्ट है अंदर से और क्रिस्पी भी बनेंगे। ये तेल में फैलेंगे बिल्कुल भी नहीं, घबराइएगा नहीं। ये आराम से बन जाते हैं। बस इनको सुनहरा होने तक एक से दो बार अलट पलट कर सेक लीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और रेसिपी को लाइक कीजिएगा और कमेंट्स कीजिएगा। देखिए कितना सुनहरा कलर आ गया है इनमें। अब इनको हम निकाल लेते हैं। इनको एक स्ट्रेनर में निकालिएगा ताकि जो एक्स्ट्रा तेल हो वो निकल जाए। पहली बात तो तेल बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं हुआ है, थोड़ा बहुत ही एब्जॉर्ब हुआ है। जितना मैंने तेल डाला था उतना पूरा तेल है मेरे पैन में, इसलिए ये बहुत हेल्दी है। तेल बहुत कम लगता है इसमें। बस वही घी डाला है हम लोगों ने जो डाला है। देखिए कितने अच्छे फ्राई हो गए हैं। अब इनको निकाल करके ठंडा करके हम एयर टाइट डब्बे में रख देंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है इनका। दोनों ही तरीके के हमारे बिस्किट बनकर तैयार हो गए हैं। देखिए दोनों तरफ से बिल्कुल बराबर से सिके हैं और अंदर से बिल्कुल भी कच्चे नहीं हैं। चलिए मैं आपको इनको तोड़ करके दिखा देती हूँ। जब हम इनको तोड़ेंगे तो देखिए कितने क्रिस्पी हैं ये। ये देखिए अंदर से बिल्कुल सिक चुके हैं, ये बिल्कुल भी कच्चे नहीं हैं, यानी कि प्रॉपर तरीके से फ्राई हुए हैं। अब ये वाले बिस्किट हम देखते हैं, इनको भी देखिए कितने अच्छा इनका कलर आया है और तोड़ने पे कितने आसानी से टूट रहे हैं ये। आप इसी तरीके से आप भी बनाइए और एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.